C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग दो।
पेश है दसवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू। दसवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग दो का तीसरा पाठ।
सफ़ा नंबर अठारह। तारुफ़ अफसाना निगार। Ali Abbas Hussaini. Ali Abbas Hussaini. पैदाइश अठारह सौ सत्तानवे, इंतकाल उन्नीस सौ उनहत्तर। Ali Abbas Hussaini उत्तर प्रदेश के ज़िला गाज़ीपुर में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम पटना में हुई। इलाहाबाद से बीए और लखनऊ से एमए की डिग्रियाँ हासिल की। एलटी की सनद हासिल करने के बाद एक सरकारी स्कूल में उर्दू फ़ारसी के उस्ताद मुकर्रर हुए। Ali Abbas Hussaini ने शुरू में प्रेमचंद से मुतासिर होकर अफसाने लिखे। ऐसे अफसानों में गाँव के मासूम और सादा लोह अफराद की खूबसूरत अक्कासी मिलती है। बाद में उनके अफसानों में ऐसे किरदार नज़र आते हैं जो नफ्सियाती पेचीदगियों का शिकार हैं। Ali Abbas Hussaini को इंसानी नफ्सियात पर उबूर हासिल है। वो किरदार की ज़हनी तहों को आहिस्ता आहिस्ता खोलते हैं, जिससे उसकी मुकम्मल शख्सियत सामने आ जाती है। उनके अफसानों में वाक़ियात की तवालत तो है, मगर प्लॉट में झोल पैदा नहीं होता। Ali Abbas Hussaini के अफसानों की बड़ी खूबी उनकी ज़ुबान है। वो अरबी फ़ारसी के अल्फाज से हत्तल इम्कान गुरेज़ करते हैं। آءی سی ایس, बासी फूल, मेला घूमनी, कुछ हँसी नहीं है, उनके अफसानों के मजमुए हैं। उर्दू नावल की तारीख़ और तनक़ीद उनकी तनक़ीदी किताब है। सफ़ा नंबर उन्नीस। Afsana I C S. अफसाना निगार Ali Abbas Hussaini.
आइए अब सुनते हैं अफसाना निगार Ali Abbas Hussaini का Afsana I C S. Waheed का आءी सी एस में जाना बिल्कुल दाता की देन थी। एक गरीब देहाती जमींदार का लड़का जो ग्यारह बारह बरस के सिन तक एक छोटे मुख्तसर और तंग कच्चे मकान में पला हो, जो गाँव के लड़कों के साथ गिल्ली डंडा, कबड्डी, गीड़ी और आँख मिचौली खेलने में लगा रहा हो, जिसने लड़कों के साथ हर बड़े से बड़े दरख्त पर चढ़ जाने और छिप बैठने में महारत हासिल की हो, जिसने सात बरस की उम्र से गायें भैंसें खुद ही दोही हों और उनका गोबर अपने हाथ से उठाया हो, और जिसके सबसे बड़े दोस्त छोटी उम्मत के लोग रहे हों, वो आज آءی سی ایس पास हुआ और हेड कोट पहने साहब बना। वल तुम क्या मांगता और हम नहीं जानता, <laughs> बोलने का फख्र हासिल कर ले। वाकई बख्शिश इलाही थी या हजरत मूसा के लिए सुना था। वहीद के मामले में अपनी आँखों से देख लिया। हमने माना कि बारह बरस के सिन से इस कुंदए नातराश को एक दूर के अजीज ने रहम खाकर अपने पास रखा, खरात पर चढ़ाया और आदमी बनाया। मगर यह सब रहमत बारी और फजल इलाही था। उसने अगर इन अजीज के दिल में औलाद की ख्वाहिश के साथ-साथ इनकी गोद भी औलाद से भरी होती तो फिर क्या होता? अगर वहीद की फितरत में असर कबूल करने का माद्दा ना होता, अच्छे खासे जानवर से भला मानुस इंसान बनने की सलाहियत व दियत ना की होती, तो वो काहे को स्कूल या कॉलेज ही से अपने कपड़ों, अपने फैशन, अपनी तहजीब, अपने सलीके और अपनी जहानत के लिए मशहूर होता। पौधे एक ज़मीन से निकाल कर दूसरी ज़मीन में लगा देने से अपनी नौइयत और जिन्स नहीं बदल देते। नीम आम नहीं बन जाती, ना गेंदा गुलाब हो जाता है। मगर यहाँ वहीद के मामले में तो मोहम्मदपुर क्या छूटा और इलाहाबाद क्या मिला कि ऐसा मालूम हुआ कि शख्सियत ही दूसरी हो गई, जून बदल गई। जिस तरह उसने मोहम्मदपुर के फटे पुराने कपड़े उतारे और इलाहाबाद के नए चमकते भड़कते पहन लिए, उसी तरह उसकी वो बारह बरस तक की तबीयत, जिद, झल्लाहट, शरारत, भद्दापन, हटीलापन, अक्खड़पन, गंवारपन, बदतहजीबी, बदअखलाकी, कजरवी, या वाह गोई, दरीदा जहनी, बेहुदा गोई, कम अकली, बदतवारी, देर फहमी, बदशौकी और मौका नाशनासी सब मोहम्मदपुरी कपड़ों के साथ उतर गई और उसकी जगह इलाहाबादी कपड़ों के पहनते ही मतानत, संजीदगी, खुददारी, वक़ार, ज़ूत फहमी, सुगढ़ापा, जामा ज़ेबी, खुश मिजाजी, मुआमला फहमी, सुखन संजी आ गई। हमारा ये इद्दा नहीं कि ये फ़र्क फ़ौरन पैदा हो गया था या वाकई एक जगह से छूटते, एक घर से निकलते और दूसरे घर में दाखिल होते ही पैदा हो गया था।
सफ़ा नंबर बीस।
नहीं, इस तब्दीली में साल दो साल लगे थे, मगर फिर भी ये ऐसा सरी और अजीम इनकलाब था जिसे काया पलट हो जाना कहते हैं। बहरे नो मालिक की देन कहिए या वहीद की फितरी सलाहियत व काबिलियत, हुआ ऐसा ही कि वहीद जिस दिन से स्कूल में दाखिल हुआ और जिस दिन तक वो तालीम पाता रहा, हमेशा अपने दर्जे में अव्वल आया। यहाँ तक कि एमए पास करने के बाद आईसीएस भी ऐसे अच्छे नंबरों से पास हुआ कि ना सही और सिफारिश की ज़रूरत हुई और न ही ख़ानदानी हुकूक व खिदमात गिनाने पड़े। और दो बरस इंग्लिस्तान में मज़ीद तालीम व तजुर्बा हासिल करने के लिए भेज दिया गया। वहाँ के क़याम के दौरान रियासत महेंद्रपुर के एक रुकन ख़ास साहबज़ादा शहाबुद्दीन खान से मुलाकात और राहो रस्म पैदा हुई और इसी सिलसिले में उनकी साहबज़ादी जहाँ आरा बेगम से भी, जो इस साल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से बीए में नुमायाँ हैसियत से कामयाब हुई थीं, रोज़ रोज़ मिलने जुलने ने कशिश पैदा की। साहबज़ादा की इजाज़त और जहाँ आरा बेगम की पसंदीदगी से उसने वहीं ब्याह रचाया और नई दुल्हन साथ लेकर हिंदुस्तान पलटा। चूँकि दिल में धड़का लगा हुआ था कि कहीं अफलास और देहातियत की पोल न खुल जाए, इसलिए हिंदुस्तान में पहुँचने और दिल्ली हुजूर वाइसराय के सदर दफ्तर में तैनाती का दरमियानी ज़माना रियासत महेंद्रपुर में ससुराल ही में बसर किया और घर लिख भेजा, मैं फ़िलहाल मकान नहीं आ सकता, लेकिन बराबर वालिद साहब के लिए खर्च भेजता रहूँगा। किसी को मेरे पास आने की ज़रूरत नहीं है।
बूढ़ा बाप दिल महसूस कर, बूढ़ी माँ रो धोकर और भाई खफा होकर खामोश रहे। वो जानते थे कि उनका घर इस काबिल नहीं कि कोई आईसीएस आकर कयाम करे। वो उसे खूब समझते थे कि उनका झोंपड़ा किसी बेगम बहू को उतारने के लायक नहीं। उन्होंने ठंडी साँसें भरी, आसमान को देखा और छाती पर सिल रख ली। गरज बेगम ने न अपनी ससुराल देखी और न सास ससुर। जेठ देवरों से मिलने की नौबत आई कि वहीद दिल्ली में लाड साहब के दफ्तर में काम करने लगा। वहाँ के मशागिल बड़े बड़े आदमियों से मिलना जुलना, राजगान, महाराज और वालियान मुल्क की पार्टियाँ। At home, dinner, cinema, theatre, खेल तमाशे, गरज दिलचस्पियों में न किसी की कमी थी और न इनकी वजह से इतनी फुर्सत कि नए रिश्तेदारों और अजीजों की जरा फ़िक्र की जाए। मगर बेगम के लिए ये दिलचस्पियाँ हो सकती थीं, वहीद की माँ के लिए नहीं। उसने तो वहीद को जना था, उसकी ममता को भला कैसे चैन पड़ता। वो बेटे को लिखती रही कि बस एक नज़र दिखा जाने की ख्वाहिश थी। बहू को देखने की भी बड़ी तमन्नाएँ थीं। बेटे की शादी के बारे में बुढ़िया ने न जाने क्या क्या सोच रखा था। अपनों परायों में बहुत सी लड़कियाँ देख रखी थीं, मगर वहाँ साहबजादे खुद ही बेगम बिया लाए। शादी ऐसे चुपचुपाते कर ली कि किसी को कानों कान खबर ना हुई, और मौका भी होता तो पहुँचती कैसे। काले कोसों दूर समंदर पार इंग्लिस्तान में फिर ससुराल अपने मेल की न जोड़ की। वहाँ रुपयों की, इज़्ज़त की, शान शौकत की अफरात थी।
सफ़ा नंबर 21।
यहाँ अफलासो तंगदस्ती, निकबत की बहतात। बहु पढ़ी लिखी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तालीम याफ्ता। लाट साहब हाथ मिलाने वाली। सास जाहिल, दिहातन और पर्दे में बैठने वाली। उससे सास की तरह पेश आना, बहू बनाकर मिलना, हाथी से गन्ना छीन कर खाने जैसा था। मोर की तरह नाचने को जी तो ज़रूर चाहा था, लेकिन पाँव देखकर लाज भी आती थी।
सब्र की सिल छाती पर रखी। मगर ये बोझ इतना भारी था कि पहलू में दर्द होने लगा। इस बेचैनी ने खत लिखने पर मजबूर किया। पहले तो लड़के ही को लिखती रही। जब उधर से बराबर टालने ही वाला जवाब मिला तो फिर एक दिन हमीदा ने छोटे लड़के को पास बुलाया और दिल की सारी कहानी बेगम बहू को लिखवा दी। बात चूँकि दिल से निकली थी, इसलिए दिल में घर कर गई। बेगम बहू को लफ्ज लफ्ज में खुलूस, सादगी और सच्चाई की अतरे आगी बुए खुश आई। वो हाथ में खत लिए बेसाख्ता आईसीएस वहीद के दफ्तर में घुस आईं और उसके सामने से फाइलें खींचकर बोलीं,
क्यों साहब, ये आखिर आज तक आपने मुझे मेरे ससुराल के लोगों से क्यों नहीं मिलवाया?
<laughs> वो वो क्या है कि जब से हिंदुस्तान पलट के आया, तुम्हारे मैके गया, फिर वहाँ से मुलाजमत पर चला आना पड़ा। यहाँ के कामों में कुछ इस तरह फंस गया कि
कि माँ बाप और भाइयों से भी ना मिल सके और ना बीवी को मिला सके आप?
हाँ, यहाँ वहीद की जहानत काम आई। उसने जरा मुस्कुराकर कहा, ये आज दफतन आपको ससुराल क्यों याद आ गई? क्या किसी ने खत लिखा है?
जी हाँ, मैं तो इंसान हूँ ही नहीं ना कि मुझे कोई फ़िक्र होती। बारहा आपसे पूछा, आपने कहा किसी दिन इत्मीनान से बातें होंगी तो बताऊँगा। शायद आप मुझे इंसान नहीं समझते या अपने घर वालों को जानवर समझते हैं आप।
भाई, ये तो ये तो यूँ ही कि तुम उन लोगों से मिलकर कुछ खुश नहीं होगी। ना वो कुछ बातें करना जानते हैं, ना आदाब तहजीब से वाकिफ हैं, ना उनके रहने सहने का तरीका हम लोगों का सा है।
हम्म, अब आप ज़्यादा उनकी तारीफ़ें बयान फरमाने की ज़हमत ना कीजिए। आज आपकी वालिदा का ख़त आया है। मैं खुद चल रही हूँ, अपनी आँखों से देख लूँगी, समझे?
अरे तुम वहाँ चलोगी मोहम्मदपुर?
हाँ हाँ, क्या कोई वहाँ कटखना कुत्ता छूटा हुआ है जो कि जाते ही मुझे काट खाएगा? हम्म।
और ये कहते ही वो कमरे में चली गई।
सफ़ा नंबर बाईस।
वहीद देर तक सन्नाटे में रहा। जानता था कि घर में रहने की जगह मुश्किल से निकल सकेगी। बेगम मुसिर थीं कि मैं ज़रूर जाऊँगी। कहाँ कयाम होगा, क्या इंतज़ाम। फिर जितनी इधर तालीम व शाइस्तगी, तहजीब व मदनीयत थी, उतनी ही उधर जहालत, गैर शाइस्तगी और देहातियत। खुदा जाने बड़ी बी ने क्या लिखवा दिया है कि बेगम पर इस कदर असर हुआ। आज तो पूरी तरियाहट का मज़ा आ गया। वहीद ने जल्दी से खतों का कागज़ खींचा और बाप को खत लिखा। उसी वक्त बैंक घर गया। वहाँ से तीन सौ रुपयों के नोट लिए, डाकखाने से रजिस्ट्री लिफाफा मंगाकर बीमा कर दिया। खत में लिखा, फ़ौरन खानाए बाग के अहाते में गमूज के खंबे जड़वा के उन पर बंगला नुमा फूस का छप्पर डलवा दीजिए और मामूली टट्टरों की दीवारें खींचकर उसके अंदरूनी हिस्से में कई कमरे बनवा दीजिए। बेगम आप लोगों से मिलने आ रही हैं। बस कोई पंद्रह दिन में हम लोग पहुँच जाएँगे। सही तारीख से बाद में इत्तला दूँगा। जब बीमा लगा चुका तो वहीद ने इत्मीनान की सांस ली। अब बहुत कुछ ज़िम्मेदारी उसके सर से हट चुकी थी। अब बस बात इतनी सी रह गई थी कि बेगम को छुट्टी न मिलने का बहाना करके पंद्रह दिन और रोकना था। इस अमर में ज़्यादा दिक्कत भी ना हुई, इसलिए कि बेगम ने ससुराल चलने का कतई फैसला सुनाते ही वहाँ जाने की तैयारियाँ शुरू कर दी थीं। मुतवातिर कई रातों और कई दिन वहीद को अपने बड़े भाइयों और उनकी बीवियों के नाम और हुलिये, उनके बच्चों की तादाद, बहनों और उनके शौहरों के नाम, उनकी सूरत शक्ल, बिन ब्याहे भाई की उम्र, लियाकत, मिजाज, तबीयत, कदो कामत, बड़े मियाँ और बड़ी बी की पसंद की चीज़ें सब बताना पड़ी। बेगम बात और बात की जड़ सब कुछ खोद खोद कर पूछती थीं। बास वक्त उनके सवालात का जवाब देते देते आजिज आ जाते थे वहीद। लेकिन इसी के साथ बेगम की इस गैर मामूली दिलचस्पी लेने का नफ्सियाती असर उन पर भी शुरू हुआ। सफ़ेद रंग का खून बदलने लगा। फितरत में जो अपनों से अपने माँ, बाप, भाई बहन से हमदर्दी व मोहब्बत थी और जो आईसीएस के मखमली पर्दों से ढक गई थी, जिस पर इंग्लिस्तान और हिंदुस्तानी सेक्रेटरिएट के माहौल ने एक नया मुलम्मा चढ़ा दिया था। बेगम की कुरेद ने उस मुलम्मे को घिस डाला।
बार बार के सवालों जवाब से मुलम्मा उतर गया। खुलूसो यगानगत जगह जगह से झलकने लगी। खुदा खुदा करके वो दिन भी आ गया जिसका बेगम को बेचैनी से इंतज़ार था। यानी वहीद की पंद्रह दिन की छुट्टी मंजूर हो गई और सफ़र के लिए असबाब बंधने लगा। बेगम ने जाने क्या समझा था कि दस बारह ट्रंक और सूटकेस कपड़ों से भर लिए थे। वहीद ने चलने से कुछ घंटे कबल इत्तेफाक से ये सामान देख लिया था। बड़ी रद्दोकत की, मगर बक्सों में कमी ना हुई और सब के सब मोटर के अलावा किराए की लारी पर लाद कर स्टेशन पहुंचाए गए।
सफ़ा नंबर तेईस।
गाड़ी चली तो वहीद का पसोपेश फिर बढ़ा। सोच रहा था कि खुदा जाने घर पर वालदैन ने बेगम के लायक कोई जगह हस्ब हिदायत बनवाई भी या नहीं। बेगम को उन देहातियों की बातें पसंद आए या ना आए, या खुद उन लोगों को बेगम की बेपर्दगी भाए या नहीं, वो सब के सब पुराने ख्यालात के दकियानूसी मरासिम के पाबंद, रईसों अमीरों का तौर तरीका, इंग्लिस्तानों यूरोप की तालीम और तरबियत, देखिए जोड़ कैसे बैठता है और आपस में कैसे निपटी है। आग और बर्फ़ का तालमेल बैठे न बैठे, ये जिधर भी नज़र करता, जिस पहलू पर गौर करता, दुश्वारियाँ ही दुश्वारियाँ दिखाई देती। जी चाहता कि बेगम को समझाएँ, उनको इस सफ़र के नशेब व फराज समझाएँ। मगर बेगम की यह हालत थी कि उन्होंने इब्तिदाई सफ़र से एक नॉवेल शुरू किया तो रास्ते भर उसी को पढ़ती रहीं। सफ़र तवील था, एक दिन और एक रात गाड़ी पर दोनों रहे, मगर सिवाय खाना खाने के अवकात के किसी वक्त बातें करने का मौका ना मिला। एक तो फर्स्ट क्लास में होने की वजह से दोनों के बर्थ काफ़ी फासले पर थे। दूसरे उनके बर्थ के ऊपर वाले हिस्से पर एक अंग्रेज़ दराज था। ऐसी हालत में निजी और खानगी गुफ्तगू नामुमकिन ही नहीं बल्कि मुहाल थी। खाने की मेज पर रेस्टोरेंट कार में इसका मौका ना था। पास ही पास मुख्तलिफ़ मेज़ों पर दूसरे लोग भी बैठे थे। फिर किस तरह ये मसला छेड़ा जा सकता था? गरज मोहम्मदपुर का स्टेशन आ गया और ये बेगम साहिबा से कुछ कह ना सके।
वहाँ स्टेशन पर जो गाड़ी रुकी तो छोटा भाई मैं पीनस और आठ कहारों के दिखाई दिया। वहीद ने बेगम से जल्दी से कहा, यहाँ शायद तुम्हें पर्दा करना पड़े। उन्होंने कहा कि मैं पहले ही से इसके लिए तैयार हूँ और ये कहते ही बकस खोलकर बुरका निकालकर पहन लिया। वहीद को इसकी खबर भी ना थी कि वो इतना इंतज़ाम किए बैठी हैं, इसलिए उसे बहुत ही ताज्जुब हुआ। मगर छोटे भाई की घबराई हुई सूरत और स्टेशन पर गाड़ी ज़्यादा ना रुकने के ख्याल ने गुफ्तगू का मौका ना दिया। डब्बे के सामने पीनस लगते ही बेगम उसमें जल्दी से सवार करवाई गईं और ये मैं अपने भाई के बैलगाड़ी पर असबाब लदवाने के अहकाम सादिर करके घर के तांगे पर बैठकर रवाना हुआ। हमीद यानी वहीद का भाई वहीद से पाँच बरस छोटा था। उसने कस्बे के वर्नाक्यूलर स्कूल से उर्दू मिडिल पास करके तालीम छोड़ दी थी और काश्तकारी में बाप का हाथ बटाने लगा था। इसलिए उसमें ना तो वो कल्चर था जो एक तालीम याफ्ता शख्स में पाया जाता है और न उसमें वो तहजीब व शाइस्तगी थी जो शहरों में रहने और अच्छी सोसाइटी में मिलने जुलने से पैदा हो जाती है। वो एक ना तराशीदा और ना साफ करदा हीरा था। उस पर अब तक मैल चढ़ा हुआ था। मगर इस देहातियत और भद्देपन में खुलूस की आबोताब मांद न हुई थी। वो तांगा खुद ही हाँकता जाता था और भाई से बहुत ही बेतकल्लुफी से बातें करता जाता था और मौके मौके से भाई के आईसीएस शहरी और रईस होने पर तान भी करता जाता था।
सफ़ा नंबर चौबीस।
गरज हमीद की बातों ने, बचपन के मानूस मनाजिर ने, वतन के सरसब्ज दरख्तों ने और कस्बे के हरे भरे खेतों ने वहीद पर आहिस्ता आहिस्ता असर करना शुरू किया। वो सबसे पहले तो ये भूला कि वो आईसीएस है, फिर ये भूला कि वो बेगम सी तालीम याफ्ता रईसा का शौहर है, फिर ये भूला कि उसकी हिंदुस्तान के बड़े बड़े राजगान महाराजगान से मुलाकात है, फिर ये भूला कि वो एक तालीम याफ्ता मुहज्जिब इंसान है। वो क्या करता? जिन हिस्सों से वो गुजर रहा था उनका एक एक जर्रा, एक एक चप्पा, एक एक बूटा उसे अपनी तरफ़ खींच रहा था।
वही ज़मीन जिस पर वो कभी नंगे पांव दौड़ा था, वही खेत जिनमें उसने अपने हाथ से मटर और चना बोया था, वही दरख्त जिनकी शाखों पर जल्द से जल्द चढ़ जाने के मुकाबले में वो जीता था, वही चिड़ियां जिनके बच्चे पकड़ लाने के लिए वो कस्बे भर में मशहूर था। ये सारी चीजें उसका खैर मकदम कर रही थीं और अपने अपने तौर पर दिल की गहराइयों में अपने अपने गिरे पड़े घरों को कुरेद कुरेद कर अपने बैठने की जगहें बना रही थीं। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थीं, सरसब्ज दरख्त लहलहा रहे थे, हरे खेत आंखों को तरावट पहुंचा रहे थे और सौंधी सौंधी मिट्टी की बू मिशामे जां को मुअत्तर किए देती थी कि इतने में मकान की कच्ची दीवार दिखाई दी। मालूम हुआ जिसे रूह की गर्दन में फंदा डालकर किसी ने खींचना शुरू कर दिया। छोटे भाई ने भी घोड़े को चाबुक रसीद की। वो पहले ही घर देखते ही हिनहिना के कदम बढ़ा चुका था। हवा से बातें करने लगा। वहीद का दम इस तरह फूल रहा था जैसे घोड़े की जगह वो खुद इस दौड़ में शरीक हो। अजब नहीं कि इसकी नजर के तार पर उसकी रूह दौड़ रही हो। बारहा घर आ गया। सामने बड़े मियां दिखाई दिए। घर पर सिवाय कुर्ते पायजामे स्लीपर के कुछ न पहनते थे, मगर आज आज खिलाफे मामूल शेरवानी भी पहने थे और बूट भी। गालिबन آءی سی ایس और तालीम याफ्ता बेगम बहू की खातिर ये जहमत अंगेज की थी। वहीद ने तांगे से उतरकर तस्लीम की। उन्होंने आपदीदा होकर उसे गले से लगा लिया। बाहरी मकान में कस्बे के और भी अमाइद मौजूद थे। ऐसे भी थे जिन्होंने बचपन में उसकी गोशमाली की थी और ऐसे भी जो उसके साथ बहुत सी शरारतों में शरीक रहते थे। सब बड़ी मोहब्बत से मिले। बड़े मियां ने कहा, बेटा, घर में इस वक्त जाने का मौका नहीं है। वहां दुल्हन उतारने के लिए सारी बिरादरी की औरतें जमा हैं। आओ तुम्हें नए मकान में पहुंचा दें। इसे देख लो और नहा धोकर कपड़े बदल डालो, फिर बातें होंगी।
ये कहकर खाना बाग में ले गए। वहाँ वहीद के हस्ब ख्वाहिश पुख्ता खंभों पर एक बंगला नुमा छप्पर डाल दिया गया था। बीच में सब्ज कपड़े तान तान के मुख्तलिफ़ दीवारें बना दी गई थीं। यानी अच्छा खासा साहब के drawing room, dressing room, sleeping room, dining room और कुछ मखसूस कमरे बेगम साहिबा के लिए तैयार थे। पलंग, कुर्सियाँ, फर्श सब चीज़ें सलीके से लगी थीं।
सफ़ा नंबर पच्चीस।
वहीद हैरत से अपने वालिद का मुँह देखकर बोला, ये सब सामान किसने इतने सलीके से लगा डाला? उन्होंने हमीद की तरफ़ इशारा करके कहा, जिस दिन से तुम्हारा खत आया है, बस ये उन्हीं कामों में लगा रहा। फिर गाँव भर के तमाम जवान साथ थे। इन्हीं सबों ने मिलकर ये सब दुरुस्त किया है। ना दिन को दिन समझा है, ना रात को रात। वहीद ने भाई की तरफ़ मुस्कुराकर देखा। वहीद बोला, हम देहातियों के यहाँ साहब मैं मेम साहिबा के तशरीफ़ ला रहे थे, फिर हम इतना भी ना करते। आईसीएस जो लोग होते हैं, उनके हाथ पाँव नाजुक, उनके दिलो दिमाग नाजुक होते हैं। अब अगर आप हमारे मोटे भद्दे हर बदशक्ल पलंग इस्तेमाल करते तो आपको तकलीफ़ ना होती। वहीद ने मुस्कुराकर कहा, हम्म, तो तुम समझते हो हम लोग बिल्कुल नाजुक होते हैं, क्यों? वो बोला, और क्या क्या आप मेरे साथ खेत गोड़ सकते हैं, हल चला सकते हैं? पाँच मिनट में भाग निकलेंगे। वहीद ने कहा, अच्छा, जरा मैं नहा लूँ तो तुमको बताता हूँ। बहुत अच्छा, आज ही शाम को भाभी के सामने।
सफ़ा नंबर छब्बीस।
बेगम का अंदर क्या रिसेप्शन हुआ, किस किस तरह की रस्में की गईं, बीवियों ने क्या क्या फुकरे कसे, किसको पसंद आई, खुद उन पर क्या गुजरी और उनके साथ मामा दाइयों ने क्या राय कायम की, ये सब तमाम बातें बयान करना इस मुख्तसर अफसाने में मुमकिन नहीं। इसके लिए एक पूरे नॉवेल की ज़रूरत है। हाँ, इतना ज़ाहिर भी आँखें भी देख सकती थीं कि तमाम वो अहकाम जो सास ने नाफिज किए वो खुशी खुशी बजा लाईं। यहाँ तक कि बड़ी बी ने अपने देहाती लबो लहजे में खुद कहा,
<laughs> अल्लाह तुम्हें मांग कोख से ठंडा रखे। तुमने मेरा दिल खुश कर दिया। मुझे बड़े बड़े वसवास थे, मगर मुझे ऐसा जान पड़ता है कि मैं दिन में चराग लेकर ढूंढती तो ऐसी बहू ना मिल सकती थी मुझे।
नंदों ने उस पर खूब खूब फुकरे कसे, मगर बड़ी नंदों ने छोटियों को डांटा और उन्हें अपने साथ उठाकर खाने बाग वाले मकान में पहुँचा आईं। शाम को जब आजा और बरादरी के लोग जा चुके तो सारा घर नई बहू के पास सिमट कर आ गया। बड़े मियाँ रूनुमाई के लिए बुलाए गए और बीवी को एक भदीसल सोने का जेवर देकर बहू के पास कुर्सी पर बैठ गए। बड़ी बी ने कहा,
अरे वहीद को भी बुला लो, अब सारी रस्में हो गईं। अब खामखा शर्म बेकार है।
वहीद और हमीद भी आए। बेगम ने अपनी एक बूढ़ी मामा की तरफ देखा। उसने ख्वान पर ख्वान लगाना शुरू किए। किसी में बड़ी भावज के लिए जोड़ा निकला तो किसी में नंदों के लिए। तहजीब ये कि जिसका जोड़ा होता उसके सामने ख्वान लेकर खुद बेगम जाती और ख्वान रखकर इस तरह मुअद्दब खड़ी रहती जैसे मालूम होता कोई पुजारन किसी देवी के सामने भेंट चढ़ा रही है। मियाँ हमीद पहलू बदल रहे थे कि औरतों को सब कुछ मिला मगर मुझ गरीब को कुछ भी नहीं। कि इतने में एक और ख्वान आया। बेगम वो लेकर उसकी तरफ बढ़ी। उसने जल्दी से बढ़कर ख्वान संभाल कर रखा। खुद ख्वान पोश हटाकर देखा, ख्वान में शेरवानियों और कमीजों के कपड़े और कई पायजामे सिले हुए रखे थे। उनके साथ मुख्तलिफ किस्म के रुमाल, मोजे, इत्र, सेंट, कंघा, तेल और एक आईना और कुछ रुपए भी रखे थे। हमीद शर्मा गया।
भैया, ओ, वो एक्चुअली आपके पाँव और सर की नाप मालूम नहीं थी, इसलिए टोपी और जूता हम नहीं खरीद सके। आप अपनी पसंद का खुद खरीद लीजिए।
वो इन चीजों को लेते हुए झिझका तो बड़े मियां ने कहा, आहा, आज आप भी शर्मा रहे हैं। अरे बेवकूफ, तू तो छोटा है, बंदगी कर और सब जल्दी से समेट। उसने जल्दी से बेगम को तस्लीम की, रुपया उठाना चाहा तो माँ ने कहा,
और भाई को तस्लीम नहीं, हम्म? <laughs>
वहीद ने कहा, जी रुपए तो बेगम ने दिए हैं और कपड़े भी उन्होंने ही दिए। मेरा खुदा शाहिद है कि मैं ये भी नहीं जानता कि उन्होंने ये सब सामान कब और क्यों कर दुरुस्त किया।
सफ़ा नंबर सत्ताईस।
सबने बेगम को बड़ी मोहब्बत से देखा। उन्होंने मुस्कुराकर सर झुकाया। सबसे आखिर में दो बड़े-बड़े ख्वान आए। बेगम ने एक सास के सामने रखा, एक ससुर के सामने। दोनों तरह-तरह के कपड़ों और चीजों से पुर थे। और फिर लुत्फ ये कि तमाम चीजें वही जो उनकी खास पसंद की थीं। वहीद मुताज्जिब होकर बोल उठा, <laughs> भाई कमाल किया, ये तमाम सामान कर डाला और मेरे फरिश्तों को भी खबर नहीं। हमीद ने कहा, जी भला साहब को इन छोटी-छोटी बातों से क्या मतलब? वहीद इस पर झपट पड़ा, तू आज सुबह से बहुत तेजियां कर रहा है। समझ लिया कि मैं آءی سی ایس क्या हूं कि बिल्कुल मोम का बन गया हूं। अच्छा तू खड़ा रहे, मैं अभी तुझे पकड़ता हूं। वो हंसता हुआ यह कहकर भागा, अच्छा अच्छा मुझे पकड़ ही लीजिए तो मैं जानूं। दोनों भाइयों में दौड़ होने लगी। वो बार-बार झकाइयां देकर निकल जाता, मगर वहीद बराबर पीछा करता रहा। यहां तक कि हमीद ये समझकर कि अब गिरफ्तार हो जाऊंगा, एक इमली के दरख्त पर चढ़ने लगा। जब वहीद उसके नीचे आकर रुक गया तो वो बोला, آءی سی ایس साहब यहां तशरीफ लाइए। वहीद ने भी जूते के फीते खोल डाले और नंगे पांव होकर दरख्त पर चढ़ना शुरू किया। इमली का दरख्त बहुत बड़ा था। हमीद तो पहले सबसे ऊंची शाख पर चढ़ गया। जब उसने देखा कि वहीद उसी पर चला रहा है तो जल्दी से वो उससे उचक कर दूसरी पर हो रहा।
मगर यहाँ वहीद की कम सिनी की महारत काम आई। उसने बिलाखिर हमीद को पकड़ ही लिया और वहीं से कान पकड़े नीचे उतार लाया। हमीद के खिसियाने होने पर सारा घर हंसता रहा, मगर बेगम खामोश बैठी रहीं। वहीद ने उनकी खामोशी से जरा सा असर लिया। अपने कपड़ों की तरफ़ देखा तो रेशमी कमीज कई जगह से फट चुकी थी और पतलून की सारी क्रीज खाक में मिल गई थी। मगर उस वक्त उस पर फिजा और माहौल का पूरा असर हो चुका था। उसने कुछ ज़्यादा परवाह ना की। सामने बहुत से बाँस कटे हुए पड़े थे। भाई से बोला, अब ये यहाँ अच्छे नहीं मालूम होते। चलो दूसरे हिस्से में फेंक आएँ। देखे तो कितनी मेहनत कर सकते हो। बड़े मियाँ ने कहा, नहीं बेटा, तुम रहने दो, कल मजदूर बुलाकर हटा दिया जाएगा। उसने मुस्कुराकर कहा, नहीं अब्बा जान, ये अपने को बड़ा कौमी समझने लगा है। आपके सामने ही आज फैसला हो जाएगा। ये कहकर हमीद के साथ बांसों को उठाने पर पिल पड़ा। चश्म जदन में तकरीबन सौ बेछिले बाँस दोनों भाइयों ने उठाकर दूसरे हिस्से में मुंतकिल कर दिए। दोनों पसीने में शराबोर, मिट्टी से अटे हुए कुर्सियों के पास आकर थक कर बैठ गए।
सफ़ा नंबर 28।
बड़ी बी ने पूछा,
क्यों भाई हमीद, अब آءی سی ایس के मुतालिक क्या राय है तुम्हारी?
उसने अपने मैले हाथ से पेशानी का पसीना पोंछते हुए कहा, मेरी दानिस्त में इनसे बजाय हुकूमत करने के मजदूरों का काम लेना चाहिए, ये बड़े मज़बूत होते हैं। सब लोग हंसी रहे थे कि बेगम सास ससुर को सलाम करके अपने कमरे में चली गईं। वहीद को बेगम के जाते ही ख्याल आया कि उसने अपनी देहातियत और बर्बरियत का जिस तरह मुजाहरा किया है, उसके बाद उसकी कोई वक़्त बेगम की नज़रों में बाकी नहीं रह सकती। उसे हद दर्जा खिजालत और शर्मिंदगी महसूस होने लगी और बाप के ये कहने पर, जाओ जाओ मियाँ वहीद, नहाकर कपड़े बदल डालो। अब ये तो बिल्कुल दरख्तों और बांसों की नज़र हो चुके।
उसकी कैफियत में और इजाफा हो गया। वो गर्दन झुकाए उस हिस्से में गया जो हमाम करने के लिए मखसूस कर लिया गया था और उसने नहा धोकर जल्दी जल्दी कपड़े बदल डाले। फिर वो शर्मिंदा और मुनफाल उस कमरे में गया जो बेगम के लिए मखसूस था। देखा तो वो अपने कमरे में उसकी खास पसंद की साड़ी पहने खिड़की के सामने हैं। वहीद को उनके अंदाज से महसूस हुआ कि बेगम उसके अफाल से बेहद रंजीदा हैं। उसने डरते डरते कहा, बेगम बेगम, मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूँ, मगर मैं क्या करूँ? इस माहौल और इस फिजा ने मुझे इंसानियत का जामा उतारने पर मजबूर किया।
ओह <laughs> oh dear, don't be sorry. इंसानियत ना कहिए, آءی سی ایس का जामा कहिए। <laughs> हम्म।
क्या?
<laughs> Ali Abbas Hussaini. मश्क। सवालों के जवाब लिखिए।
सवाल नंबर एक, آءی سی ایس बनने के बाद वहीद में क्या तब्दीली आई? सवाल नंबर दो, गांव पहुंचने से पहले वहीद की क्या कैफियत थी? सवाल नंबर तीन, पौधे एक ज़मीन से निकालकर दूसरी ज़मीन में लगा देने से अपनी नौइयत और जिन्स नहीं बदल देते। इस फ़िक्रे की वजाहत कीजिए। सवाल नंबर चार, बहू बेगम के किरदार की खूबियाँ बयान कीजिए।
इसी के साथ ये सबक खत्म हुआ।
अभी आप सुन रहे थे गुलजार उर्दू भाग दो का तीसरा पाठ। इसके बाद पाठ चार आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.